आप सभी का एक बार फिर स्वागत है एस पी एन नाइन के इस खास कार्यक्रम में और मैं हूं आपके साथ फरहान। इंटरनेशनल जुडिशियल कॉन्फ्रेंस, वहां पर जस्टिस मिश्रा ने प्रधानमंत्री मोदी को किए गुणगान किए, कहा कि उनकी मौजूदगी से हमारे अंतर्राष्ट्रीय संबंध बहुत ही अच्छे हुए हैं, दूरदर्शी हैं, दूरदर्शी होते तो नोटबंदी को भांप लेते। खैर, अपना अपना बयान है, अपने अपने विचार हैं, किसी भी तरह से प्रस्तुत कर सकते हैं, लेकिन एक जस्टिस होते हुए आप सारी बातों को भुला दें और आप बात करें एक सड़क में जिस तरह से ठेली लगाते हैं और अंडे बेचते हैं, उस तरह की आप बात कर रहे हैं, एक रिक्शे वाले की तरह आप बात करते हुए नजर आ रहे हैं, जो बेहद ही शर्मनाक है। आप कहेंगे क्या मैं रिक्शे वाले को कम आंक रहा हूं? बिल्कुल नहीं, उसकी अपनी समझ है, लेकिन एक जस्टिस आप सोच सकते हैं उसकी समझ अलग है। तो मैं उनकी समझ को कह रहा हूं कि वह उनकी समझ जस्टिस वाली नहीं है, बल्कि वह उस स्तर पर आ चुके हैं जहां पर आम व्यक्ति है। यहां पर प्रधानमंत्री मोदी ने भी एक फिर से झूठ बोला। हम यह क्यों कह रहे हैं, यह आपको बयान के बाद समझ में आ जाएगा। प्रधानमंत्री मोदी भी मंच से झूठ बोलते हुए नजर आए और उन्होंने बयान दिया कि भारत में सब कुछ सही चल रहा है, जनता सारे आदेशों को मान रही है, धारा 370 और अयोध्या राम जन्मभूमि के फैसले को भी सारे देश की 130 करोड़ जनता ने स्वीकार किया है। बिल्कुल नहीं, धारा 370 की बात हम बाद में करेंगे, लेकिन हम बात करते हैं अयोध्या और राम जन्मभूमि की। क्या 130 करोड़ जनता ने इसे स्वीकार किया है? बिल्कुल नहीं, 15 करोड़ जनता ने इसे स्वीकार किया है, बल्कि उस पर यह फैसला थोपा गया है। और बाकी जनता इसका विरोध क्यों करेगी और क्यों स्वीकार नहीं करेगी बाकी जनता? फैसला तो आपके हक में ही आया है। आपने 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे के रोज ही फैसला कर दिया था, विवादित ढांचे का विखंडन करके, खंडन करके, उसे गिराकर फैसला तभी हो गया था। आधा फैसला बाकी था, बस निर्माण कार्य की स्वीकृति को मिलना, तो वह स्वीकृति आपको प्राप्त हो गई है। तो आप क्यों सड़कों पर निकलेंगे? इस फैसले को स्वीकार किया है अल्पसंख्यक समुदाय ने, उस 15 करोड़ इस लोगों ने, उस 15 करोड़ नागरिक ने, जिसमें से करीब कई करोड़ की आप नागरिकता छीनना चाहते हैं, वही 15 करोड़ लोग जिसकी बात वारिस पठान कर रहे थे, वही 15 करोड़ लोग जिनको आप अब गैर भारतीय घोषित करने की कोशिश कर रहे हैं। बात करते हैं धारा 370 की। क्या इसका सबने स्वागत किया? बिल्कुल किया, अभी भी कर रहे हैं, लेकिन उसको जो आपने जिस तरह से इस फैसले को लिया है उसका विरोध कल भी चल रहा था, आज भी चल रहा है। जिस तरह आपने मुख्य धारा के नेताओं को हिरासत में लिया हुआ है उसका विरोध तब भी हो रहा था, आज भी हो रहा है। राजनाथ सिंह कहते हुए नजर आ रहे हैं, मैं प्रार्थना करूंगा जल्द से जल्द रिहा हो जाएं महबूबा मुफ्ती, उमर अब्दुल्ला और फारूक अब्दुल्ला। तो आप प्रार्थना किससे कर रहे हैं? ईश्वर से? बिल्कुल नहीं। आपको प्रधानमंत्री मोदी और गृह मंत्री अमित शाह और मौजूदा राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा के सामने हाथ जोड़कर प्रार्थना करनी चाहिए यदि आप आजाद देखना चाहते हैं उमर अब्दुल्ला, फारूक अब्दुल्ला और महबूबा मुफ्ती को। इस संबंध में आपकी क्या राय है? क्या प्रधानमंत्री मोदी मंच से झूठ बोल रहे हैं या नहीं? अपनी राय देना बिल्कुल भी ना भूलें। कार्यक्रम को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तब तक के लिए इजाजत दीजिए, धन्यवाद।